और हम जानते हैं कि यह उस बड़े रोम के शाशक टीटूस के समय में हुआ था उसने यरुशलम को घेर लिया और फिर अंत में बस उन्होंने एक दूसरे के बच्चों को खाया पेड से छाल को खाया और जमीन से घास को निकाल कर खाया और फिर तीटूस अंदर गुज गया और बस दिवारों को नीचे गिरा दिया और शहर को जला दिया और रास्तों पर नीचे लहू इस तरह से बहने लगा जहां पर उसने वहां उनकी हत्या कर दी और ऐसा होना था इससे पहले की नियाए करने वाला परमिशर कुछ लोगों को करने दे सके जिसे उसने चुना था इस तरह की चीज के नीचे आने के लिए वहां एक उचित कारण होना है वो नियाए करने वाला है उसके नियम उसके नियाए की मांग करता है और नियम बिना दंड के एक नियम नहीं होता है और मैं कहूं कि शहर में एक नियम बनाओ लाल बत्ती को पार करके जाना यह एक दंड है और फिर उस पर कोई जर्माना नहीं होता है तो आप बस लाल बत्तियों को पार करते जाते रहेंगे लेकिन वहां पर एक जर्माना होना है और परमिश्चर के नियम का दंड उसकी योजना को अस्विकार करना मिर्तियु है और वहां पर एक मिर्तियु को होना था तो इसे चुकाना था हम आज सुबह उसी तरह के मुकदमे में खड़े हैं पूरे संसार भर में उसी तरह का मुकदमा सारे संप्रदायों ने वचन को ठुकरा दिया है मैं जानता हूँ कि यह बहुती कठोर दिखाई पड़ता है और मैं चाहता हूँ कि वे सेवगण जो सुन रहे हैं, यहां उपस्थे थें और जो टेप पर भी सुन रहे हैं, वे अब इस बात को समझने की कोशिश करेंगे, कि मैं इसे स्पष्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मैं अपनी मुख्य बात को यहां पर पकड़े हुए हूँ या यहां अपनी मुख्य बात को रख रहा हूँ और मैं कहता हूँ कि आज हम एक और पिलातुस के न्याय के भवन में खड़े हुए हैं आप कहते हैं यदि मैं मां खड़ा होता तो मैं एश्यू मुख्य के लिए बात करता और तो ठीक है अब आप इसके बारे में क्या कह रहे हैं यही तो बात है देखा कोई फरक नहीं पड़ता चाहे कलेशिया ने कितना भी उसे ठुकरा दिया हो मैं तो उसके पक्ष में खड़ा रहता आपको अवसर मिला है समझे अब उसे परखा गया है या बस परखा जाता रहा है या और मुकंद में पर है एक संसार के सिध्धान को गठन करने के लिए जिसे कलीशिया की परिशद कहा जाता है ताकि विश्व कलीशिया परिशद का गठन करे अब और उन्होंने क्या किया है उन्होंने मद्दान किया है कि वे खुद को एक साथ एक जुट करें और कलीशिया का एक परिशद होगा और कलीशिया के इस परिशद में जिसमें सभी कलीशियां को इस परिशद से सम्मधित होना ही है या यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो आपको प्रचार करने की भी अनुमती नहीं है आपको यहां तक बिमार लोगों के लिए प्रात्ना करने की भी अनुमती नहीं है और आपके कलीसिया का उप्योग किसी भी चीज के लिए किया जा सकता है जिसका वे उप्योग करना चाहते हैं यदि भी इसमें बक्से भरें या गोला बारूत भरें या जो कुछ भी वे करना चाहते हैं आपका इस पर अब कोई भी नियंतरण नहीं है आपको या तो कलीसिया के विश्व परिस्टे से संबन्द रखना है या आपको संबन्द रखना ही नहीं है और यही वो नियम है जो संयुक्त राज अमेरिका में यहां बन रहा है जो वचन के हर एक बिंदू को पूरा करता है ये 1923 में प्रभू ने मुझसे जो कहा था उसे पूरा करता है देखो और आज सुबहे हम उस समय पर खड़े हैं और इश्व मसी वो वचन आज मुकदमे पर है जैसा यह कुरूज चड़ाए जाने पर था और अब वो हमारे हातों पर है वो संसार के हातों में है वो वचन संसार भर में इस्पष्ट रूप से पैचाना गया है देखो और वह मुकदमे पर खड़ा है सारे संपरदायों ने उसे ठुकरा दिया है और अब वो कलिस्या की परिश्ट में उस रूप में परखा गया है और वे उसे फिर से अस्विकार करते हैं और चुनते हैं मेरा मतलब जैसा उन्होंने तब किया था आप देखते हैं इतिहास में प्रकुती स्वेम को दोहराती है क्योंकि प्रकुती उसी तरह से जारी रहती है पेड अभी भी बढ़ रहे हैं और सबजियां आने लगती हैं और फूल आते हैं और संसार वैसे ही घुमता है जैसे यह हमेशा होता है यह प्रकुती है और प्रतेग यूग की प्रकुती को फिर से उत्पन्न करती है और उसके प्रतिबिम्ब को उनके सामने पुना उत्पन्न करती है कि एक प्रकुती क्या थी और आज हम खुद को फिर से उसी स्तान पर खड़ा हुआ पाते हैं अब एशु वो वचन था यहुनना पहला अध्याय कहता है हम सभी इसे विश्वास करते हैं वो वचन था और क्योंकि वो वचन था किरपा समझें वो वचन था और उसे सिद्धान्त के विरुद होना था और उन्होंने उसके अद्बुत कारें के कारण उसे अस्विकार नहीं किया उन्होंने नहीं किया उन्होंने कहा उसने कहा कौन मुझ पर दोश लगा सकता है और उसने क्या बुरा किया था छोटी मुझ ने कहा उसने क्या बुरा किया बलकि बिमारों को चंगा किया कहा हम इन चीजों के लिए उसे दोशी नहीं ठहराते हैं देखो हम उसे दोशी ठहराते हैं क्योंकि वो एक मनश होने के नाते खुद को परमिशर बनाता है और उनके अपने वचनों ने कहा कि वो परमिशर होगा यशाया में वो महान भविश वक्ता जिसने यशाया की 66 पुस्तके लिखी और आरम से पहले और किताब के बीच में योनना बप्तिस्मा देने वाला आता है और सरशताबदी राज्य में समाप्त होता है और बाइबल में 66 किताबे हैं जैसे यशाया में 66 अध्याए हैं इसका उलेक हुआ है यह इस तरह से घटित होता है इस यशाया 96 में उसने कहा क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन हुआ हमें एक पुत्र दिया गया है और उसका नाम युक्ती करने वाला शांति का राज्खुमार प्राकरेमी परमिश्वर अनंकाल का पिटा अध्बुद रखा जाएगा और अन्दे रिती रिवाज या सिध्धांत इसे नहीं देख सकते थे कि वो परमिश्र था उनके अपने भविश्वक्ता के द्वारा जिसके पास वो वचन आया उसने कहा कि वो परमिश्र होगा अन्दे सिध्धांत तो उन्होंने वचन को ठुकरा दिया था और इसके इस्तान पर एक हत्यारे बर्रबा को चाहा था और आज वचन इस दिन के लिए स्पष्ट हुआ है प्रमानित किया गया है इसे वास्तविक बनाया है यह सत्य होने के लिए दिखाया गया है और अंतिम दिनों में जैसा की इश्व ने कहा जैसा की सदम के दिनों में था और इत्यादी तो वैसा ही यह मनुश्य के पुत्र के आगमन पर होगा वही परमिश्वर खुद जो वचन था अंति के समय की भविश्वाने की और क्या होगा और संध्या के समय में वो जियारा चमकेगा और कैसे वो मलाकी चार वो इन चीजों को आगे भीजेगा और उन्हें साबित करेगा और इसे निर्ने के इस्तान पर लाया गया है और कलीसिया ने इसे ठुकरा दिया है और कलीसिया ने क्या चाहा है एग वचन का हत्यारा वो एग जो सिद्धान को लेता है यदि सिद्धान्त वचन के विपरीत है तो ये वचन का एक हत्यारा है और वे संप्रदाय के रिची रिवाज़क को चाहते हैं बजाए एक सच्य वचन के जो प्रकट हुआ है ये साबित हुआ है कि ये परमिशर है जो लोगों के बीच में है विज्ञान के द्वारा चित्रों के जरिये से एक प्रकाश वही प्रबु का दूत अगनी का इस्तम्ब वही एक जो इशु मसी की देह में धर्ती पर रहता था जो अंतिम दिनों में उसके लोगों पर आया है जहां विज्ञान ने इसका चित्र लिया है कलिस्या ने इसके कारियों को देखा है यह पूरी तरह से टेप और इतियादी में पेचाना गया है हर कहीं और सारे संसार भर में और विक्ति का दुरूप से सेवकाई को किया है और फिर भी उन सभी में उनके सिद्धांत कलिस्या के एक परिशत की चा कर रहे हैं ताकि सत्य को दोशी ठेराएं एक हत्यारे की च्छा कर रहे हैं जिसे बंद करना है या रोकना है या निकाल देना है या ऐसा करेगा वे इस तरह के एक चीज को रोकेंगे या कलिस्या की परिशत को इसे करना होगा वहाँ पशु की शाप है मसी विरोधी जो वचन के विरोध है वचन जो मसी है लेकिन नहीं उनका वे सोस्ते हैं कि यह रिती रिवाज है उन्हें लगता है उनके रिती रिवाज परमिशर की और से है देखा लेकिन यह वचन के साथ मेल नहीं खाता है और नहीं परमिशर इसे सही होने के लिए प्रमानित करता है एशू वचन के साथ खड़ा था लेकिन उनके परिशत के साथ नहीं लेकिन वचन के साथ और वचन ने साबित किया कि वो परमिशर था और आज यह साबित होता है कि यह परमिशर है क्योंकि यह वही जीवन जीता है यह हमारे बीच उनी कामों को करता है जो उसने वहाँ पहले किये और भविश्वाने की तो वे क्या करते हैं वे कुछ ऐसा स्विकार करते हैं जो उन्होंने पहले ही स्विकार किया है उसी सिधानतों को जो इसे क्रूस पर चड़ा देंगे और वो स्वतंत्र अंतर धर्म संपरदाय का क्रूस पर चड़ाय जाना नजदीक है यह सई बात है